दोस्तों तो हमने आठवां अजूबा ढूंढ निकाला है और जिसका नाम है सिद्धार्थ पिठानी। अब आप सोच रहे होंगे आठवां अजूबा वो कैसे हुआ। अब ये व्यक्ति आखिरकार जानता नहीं है Rhea chakraborty को, लेकिन उसके साथ रह रहा था। जी हाँ, ये सिद्धार्थ पिठानी हमें आके बोलता है कि भाई मैं जानता नहीं हूं Rhea chakraborty कौन है, मैं Sushant Singh Rajput के साथ था, उनके घर पे रहता था, लेकिन मैं नहीं जानता रिया कौन थी, उनके साथ मेरा टच नहीं था। लेकिन ये बहुत अच्छे चड़ी बड़ी जरूर थे कि जब Rhea chakraborty योगा करती थी, जब Rhea chakraborty को क्वारंटाइन में किसी की जरूरत पड़ती थी, जब Rhea chakraborty को अपनी आ, बहुत ऐसे बढ़िया बढ़िया फोटोज खिंचवानी होती थी, तो ये चड़ी बड़ी बन जाते थे। तो ये सिद्धार्थ पिठानी जब Rhea chakraborty के साथ भाई एक कमरे में उनकी फोटोज खींच रहे होते थे, तब वो क्या होता था जो भैया नहीं जानने को समझाएं, ये कौन सी डेफिनेशन है, इन्होंने कहां से खरीदी ऐसी बकवास डिक्शनरी वाला सवाल मैं इनसे पूछना चाहूंगा। तो ये वाली एक स्थिति है जो ये समझ में नहीं आती। ये जब चाबी वाले को बुला के लाते हैं Sushant Singh Rajput का कमरा खुलवाने के लिए, जैसे कि बोलते हैं कि गेट बंद था, तो गेट खुलवाने के लिए चाबी वाले को बुलाते हैं तो बोलते हैं रुक जाना भाई, गेट तो रोक देना अगर अंदर से आवाज आ जाए तो तोड़ते वक्त। तो ये समझ में नहीं आया मुझे कि भाई आपको ये किस चीज का था, ये क्या झोल चल रहा है कि आपको गेट तुड़वा रहे हो क्योंकि अंदर आपका जो सहयोगी है, मित्र है, वो अंदर से रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, तो आप यहाँ पे क्या कहते हो कि भाई गेट तोड़ो, और जब गेट टूट रहा होता है तो आपको दिक्कत हो जाती है कि नहीं इसको भैया तोड़ते वक्त अगर अंदर से गलती से बाय चांस आवाज आ जाए तो ऐसे में आप वहीं रुक जाना। तो ऐसा वो चाबी वाले ने जवाब दिया था डीएनए को, और बहुत ही गंभीर है, बहुत ही दुखद है कि ये झूठ जो बोलता है ये व्यक्ति, समझ में नहीं आता, किसी को नहीं समझ में आता। और इतना ही नहीं भाई, आप सोच रहे हो इतने में हो जाएगा, तो नहीं, ये सिद्धार्थ पिठानी बाद में ये भी बोलता है कि भाई Rhea chakraborty तो वो लड़की थी जो सुशांत का सामान चुरा रही थी, Rhea chakraborty घर से चुरा चुरा के ले जा रही थी। तो अगर आप इतना कुछ बोल चुके हो तो आज यही Siddharth Pithani Rhea chakraborty की जो अब जो पोस्ट डल रही है उनको जा जाके लाइक्स मार रहा है। जी हाँ, ये है प्यार कि कभी हम करेंगे तकरार, कभी हम करेंगे प्यार। तो सिद्धार्थ और रिया का ये कोई प्यार है जो आज उमड़ उमड़ के बाहर आ रहा है, तो आज ही उसकी जा जाके पोस्ट्स को लाइक कर रहा है। तो ये सिद्धार्थ पिठानी आपके सामने है भाई, और कुछ नहीं। तो सुशांत के बहुत करीब रहता था, उनके साथ रहता था उन्हीं के घर में, लेकिन आज तक जान नहीं पाए सुशांत की हाइट कितनी थी। तो सिद्धार्थ पिठानी अपने ही बहुत मीठे स्वर से अपनी मीठी बोली में बोलते हैं कि भाई सुशांत की हाइट पांच फुट सात या आठ इंच थी। जी आप खुद सुन लो एक बार, जिस तरीके से इन्होंने बहुत क्लियरली बोला कि सुशांत की हाइट एक पांच आठ थी, जबकि सुशांत की हाइट छह फीट थी। एक बार सुनो।
की हाइट आपसे कितनी ज्यादा थी?
हाँ,
सुशांत की
सुशांत की हाइट, मेरी हाइट फाइव सिक्स, फाइव सेवन, फाइव सिक्स के बीच का है और सुशांत फाइव एट के थे शायद।
कितने थे?
Five eight.
नहीं शायद फाइव एट के थे।
नहीं,
हाँ
सुशांत फाइव एट के थे आपके हिसाब से।
हाँ, या या
Six feet, 183 centimeters.
He was six feet by all account, 183 centimetre, five eight.
He was 183 centimeters, which is exactly six feet.
तो आपसे एक इंच,
भाई ये ये उनके साथ छह महीने रहे, इन्होंने ना ना डायरी देखी, ना फटे पेजेस देखे, ना सु, ये सुशांत को मेडिसिन रोज देते थे पर कहते थे I am only a professional associate.
आपसे एक इंच ऊपर थे बस।
I mean there are so many holes in your story Siddharth Pithani.
Yes ma'am, feel there.
तो दोस्तों Siddharth Pithani जो यहाँ पे बहुत अच्छे से Rhea chakraborty का इतना करीबी था, तो वो इतना झूठ क्यों बोल रहा था? वो आखिर क्या छुपा रहा था? क्या ये लोग बहुत कुछ जानते हैं जो आज हमें नहीं बताना चाह रहे? क्या Siddharth Pithani के सर पे जो दिखाई देते हैं वीडियो में सुशांत की मृत्यु के बाद कि Siddharth Pithani के सर के बाल उड़े हुए दिखाई देते हैं, कि उनके सर पे जो एक माना जा रहा है, अनुमान है कि सर पे चोट लगी थी, क्या ये उसका कुछ निशान है जिसको वो छुपा रहे हैं? तो ये एक सवाल है सभी के मन में कि आखिर Siddharth Pithani ऐसा क्या जानता है जिसके कारण उसने इतना झूठ बोला। Siddharth Pithani ने उन किन लोगों के नाम दिए, क्योंकि Siddharth Pithani कह रहा था मैं रात को उपस्थित था तेरह की रात को जब Sushant Singh Rajput की ये बताते हैं चौदह जून को मृत्यु हुई, तो एक रात पहले ये वहां पे था। तो उस दिन कौन आए थे घर पे? Siddharth Pithani के सामने बहुत से सवाल हैं और आज Siddharth Pithani बड़ा खुश नजर आता है, उसको जैसे तो कुछ हुआ ही नहीं है कि Sushant Singh Rajput आज जीवित हो, इस तरीके से तो इसका जीवन चल रहा है कि ना कोई सीबीआई है, ना एनसीबी है, ना ईडी है और ना सुशांत का परिवार दुखी है। तो इसको देख के तो कुछ ऐसा ही व्यतीत होता है। तो बहुत दुखद है दोस्तों, हमारे देश का ये व्यक्ति है, हमारा ही भैया देश का साथी नागरिक है जो इस तरह का काम कर रहा है। बहुत दुख होता है ऐसे लोगों को देख के, और ऐसे लोगों के खिलाफ हम क्या कर सकते हैं? शोक कर सकते हैं, प्रोटेस्ट कर सकते हैं और सीबीआई से उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत जल्दी जो दोषी हैं उनको पकड़ा जाए, उनको जेल में डाला जाए। तो भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो कि वो भी अवेयर होए कि आखिर क्या पूरा ये चल रहा है, खेल क्या है, किस तरीके से Siddharth Pithani पल पल हर पल झूठ बोलता आया है। तो उन सबसे सबको अवेयर होना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो को शेयर करो, अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो करना चाहो, वहाँ मुझसे जुड़ना चाहो तो मेरा यूज़र नेम आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। जय हिंद।